Hello Friends, तो आज हम बनाएंगे एकदम नए तरीके के बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता। और इस नाश्ता को ब्रेड से बनाकर तैयार करेंगे। और ये नाश्ता बहुत ही कम समय में simple तरीके से कम चीज़ों में बनकर तैयार हो जाता है। और ये नाश्ता बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पर हम दो मीडियम साइज़ के उबला हुआ आलू ले लिए हैं। आलू को ठंडा होने के बाद इसका छिलका निकाल लिए थे और अब हम इस दोनों आलू को एक ग्रेटर के मदद से इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे मैशर के मदद से मैश कर सकते हैं या हाथों से भी मैश करके ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा आलू के बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हम दोनों आलू को कद्दूकस कर लिए हैं। तो अब इसमें हम डाल दिए हैं एक बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में एक इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल दिए हैं। अदरक के टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है। और इसी के साथ एक मीडियम साइज़ के बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिए हैं और साथ में ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता डाल दिए हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दिए हैं, यानी कि ब्लैक पेपर। और इसी के साथ इसमें हम एक चौथाई छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दिए हैं और साथ में ही इसमें हम आधा छोटा चम्मच चाट मसाला डाल दिए हैं और साथ में ही स्वाद के अनुसार इसमें हम काला नमक डाल दिए हैं। काला नमक नहीं है तो सादा नमक आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो चाट मसाला के जगह पर आमचूर पाउडर डाल लीजिएगा या एक छोटा चम्मच नींबू के जूस डाल लीजिएगा। और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला आलू के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर अच्छे से इसको मिला लिए हैं और ये हमारा आलू के चटपटा सा स्टफिंग बनके तैयार है। तो अब हम इस आलू के स्टफिंग को साइड में रख देते हैं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम ले लिए हैं पाँच से छः वाइट वाली ब्रेड के स्लाइसेस। आप चाहे तो इसके जगह पर ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि इस recipe के लिए बिल्कुल फ्रेश ब्रेड चाहिए, यानी कि एक दिन पहले का भी ब्रेड आपके घर में रखा है तो उसका भी आप यूज कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम एक जाली वाला प्लेट ले लेंगे या स्टीमर लेंगे और इसमें हम इस ब्रेड को रख लेंगे। तो जितना पीस आपको नाश्ता बनाना है उतना ब्रेड आप इसमें रख लीजिएगा। तो आप यहाँ पर सोच रहे हो ये कि इसमें ब्रेड क्यों रख रहे हैं, तो फ्रेंड्स क्या होता है ना, हम लोग फ्रिज में ब्रेड को रख देते हैं तो ब्रेड ना फ्रिज में से निकालने के बाद टाइट हो जाता है और फोल्ड करने के बाद टूटने लगता है। और इस recipe के लिए ब्रेड हमको बिल्कुल सॉफ्ट और लचीला चाहिए। तो इसके लिए ना ब्रेड में हम स्टीम लगाएंगे। तो स्टीम करने के लिए गैस पर एक कढ़ाई में एक कप पानी डाल दिए हैं और पानी में उबाल आने के बाद उसमें एक स्टैंड या कटोरा रखेंगे, उसके ऊपर ये जाली वाला प्लेट यानी कि ब्रेड वाला प्लेट को रखेंगे और इसको ढक कर लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए स्टीम लगा लेना है। दो मिनट के बाद इसका ढक्कन हटा लेंगे और आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए ब्रेड बिल्कुल फ्रेश ब्रेड की तरह लचीला और सॉफ्ट हो गया, आप देख सकते हैं। फोल्ड करने पर भी ये नहीं टूटता है। तो अब हम गैस के फ्लेम बंद करके इसे नीचे उतार लिए हैं और अब मैं इसमें से एक ब्रेड को हाथों में इस तरह से फोल्ड करके दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं। देखिए ब्रेड बिल्कुल लचीला हो गया है, फोल्ड करने के बाद बिल्कुल भी नहीं टूट रहा है। तो अब इसमें से एक ब्रेड को हम चकले के ऊपर रखे हैं और बाकी ब्रेड को साइड में रखेंगे और इस तरह से बेलन को दबाते हुए ब्रेड को बेल लेना है एक से दो बार। इसके ऊपर बेलन चलाने से ब्रेड हमारा बिल्कुल पतला और लचीला हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर जो हम चटपटा सा आलू के स्टफिंग बनाए थे, उसमें से दो चम्मच स्टफिंग हम इस ब्रेड के ऊपर रखेंगे और अच्छे से ब्रेड के कोने-कोने में स्टफिंग को इस तरह से लगा लेंगे। तो यहाँ पर ना ब्रेड के ऊपर अच्छे से स्टफिंग लगाइएगा, यानी कि हल्का मोटा ही स्टफिंग को लगाना है। और इस तरह से स्टफिंग लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, ब्रेड के इस कोने को पकड़ेंगे और इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। इसके बाद दूसरे कोने को भी पकड़कर इस तरह से उंगली से दबा देंगे और इस साइड के कोने को भी इस तरह से दबा देंगे। तो इस तरह से हम चारों कोने को इस तरह से एक जगह ले आकर इसको हल्के हाथे प्रेस करेंगे तो ये अच्छे से चिपक जाएगा, ज़्यादा दबाने की ज़रूरत नहीं है। और आप देख सकते हैं बहुत प्यारा सा एक फ्लावर के शेप में ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप दूसरे साइड भी देख सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है और देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। तो इसी तरह से हम सभी नाश्ता को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए यहाँ पर हम सभी नाश्ता को बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए इसको लेकर चलते हैं गैस के तरफ। तो यहाँ गैस पर हम एक पैन रखे हैं और आप पैन के जगह पर तावा भी ले सकते हैं। और इसमें हम डाल लिए हैं एक छोटा चम्मच तेल। आप चाहे तो तेल के जगह पर घी या बटर भी इसमें डाल सकते हैं। और तेल को पूरे पैन में फैला लिए हैं और पैन को गर्म होते ही जो हम नाश्ता बनाए हैं उस नाश्ता को इसमें एक एक करके डाल लेंगे। जितना एक बार में पैन में आ सकता है उतना डाल लीजिएगा। और यहाँ पर गैस के फ्लेम लो रखिएगा और इस तरह से इस ब्रेड के ऊपर बटर या तेल थोड़ा सा लगा लेंगे। और थोड़ी देर बाद इसको हम इस तरह से एक एक करके पलट लेंगे। और इसी तरह से इसको अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक यानी क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो ये देखिए इसमें दोनों साइड बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से बाकी सभी नाश्ता को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी और चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।